नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका RK civil services study point पे। दोस्तों, हम लोग आर्थिकी 2018 को कंप्लीट कर रहे हैं। उसके अंतर्गत हम लोग भाग चार में खनिजों के बारे में अध्ययन करेंगे। खनिजों के बारे में जानेंगे कि खनिज का सबसे अधिक उत्पादन कहाँ होता है और सबसे अधिक भंडारण कहाँ पर होता है। तो इन दोनों के बारे में हम लोग साथ में इस दोनों को लेकर चलेंगे। इसके अलावा यहाँ पर हमने भारत में और विश्व दोनों स्तर पर अध्ययन करेंगे कि भारत के किस राज्य में सबसे अधिक खनिज का उत्पादन या भंडारण हो रहा है और वैश्विक परिदृश्य में किस राष्ट्र में सबसे अधिक खनिज का उत्पादन और भंडारण हो रहा है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो खनिज में भारत और विश्व को हम लोग इसमें साथ में लेकर चलेंगे। तो जैसे अगर कुल खनिज उत्पादन मूल्य की दृष्टि में जो सर्वाधिक हिस्सा होता है तो वो होता है दोस्तों ईंधन खनिज का। जो ईंधन खनिज होते हैं तो सर्वाधिक हिस्सा होता है उसका उत्पादन में, फिर उसके बाद लघु खनिज का नंबर आता है। अगर यही प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि खनिज उत्पादन मूल्य की दृष्टि से भारत के शीर्ष तीन राज्य कौन से हैं, तो उत्पादन मूल्य में सबसे अधिक जो खनिज मूल्य की दृष्टि से सर्वाधिक जो तीसरा पहला राज्य है वो राजस्थान है, दूसरे नंबर पर उड़ीसा का स्थान आता है और तीसरे नंबर पर छत्तीसगढ़ का स्थान आता है। तो दोस्तों अब खनिजों के अंतर्गत हम लोग पहला खनिज अगर देखते हैं तो लौह अयस्क, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इससे प्रश्न अक्सर बनते हैं। तो अगर हम भारत के स्तर पर बात करें तो लौह अयस्क का सर्वाधिक जो भंडार हो, भंडारण होता है, भंडारण है, वो पहला राष्ट्र जो, पहला राज्य जो है कर्नाटक है, दूसरा उड़ीसा है और तीसरा झारखंड है। तो सर्वाधिक लौह अयस्क का भंडारण किस राज्य में है? कर्नाटक में है। अगर उत्पादन अगर आपसे पूछा जाता है कि लौह अयस्क का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है, तो लौह अयस्क का सर्वाधिक उत्पादन उड़ीसा में होता है, इसके बाद छत्तीसगढ़ में और इसके बाद झारखंड में। दोस्तों ये नई जो आर्थिकी 2018 आई है वहाँ से सब डेटा लिया हुआ, डाटा लिया गया है और ये सन 2011 से लेकर 2015 के मध्य वर्ल्ड मिनरल प्रोडक्शन के तहत ये सर्वे कराया गया था। तो इसके अंतर्गत ये जो आंकड़े आए हैं वो 2015 के आंकड़े आए हैं। 2015 में ये आंकड़े प्रकाशित किए गए थे, वही आंकड़े अभी तक चल रहे हैं, अभी कोई नया आंकड़ा जारी नहीं किया गया है। तो अगला हम अगर वैश्विक परिदृश्य में बात करते हैं दोस्तों, तो लौह अयस्क का सर्वाधिक भंडारण जो है ऑस्ट्रेलिया में होता है और फिर उसके बाद रूस का दूसरे स्थान पर और ब्राज़ील जो है तीसरे स्थान पर। वही उत्पादन के दृष्टि से देखा जाए तो चीन में सबसे अधिक लौह अयस्क का उत्पादन होता है दोस्तों, इसके बाद ऑस्ट्रेलिया में होता है और इसके बाद ब्राज़ील में। तो यहाँ पर जो भारत का स्थान है वो चौथा स्थान है। तो अगर आपसे पूछा जाता प्रश्न कि लौह अयस्क के उत्पादन की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है, तो भारत का चौथा स्थान है।
अगला है दोस्तों बॉक्साइट। बॉक्साइट जो होता है वो एल्युमिनियम का अयस्क है। बॉक्साइट जो है एल्यूमिनियम का अयस्क है। तो इसका जो भंडारण हमारे भारत में सबसे अधिक जो है उड़ीसा में बॉक्साइट का सबसे अधिक भंडारण होता है, उसके बाद आंध्र प्रदेश में होता है। और उत्पादन उत्पादन भी उड़ीसा में होता है, परंतु जो दूसरे स्थान पर उत्पादन होता है वो गुजरात राज्य में किया जाता है। इसके बाद वैश्विक परिदृश्य में देखें दोस्तों तो बॉक्साइट का जो सबसे अधिक भंडारण होता है वो गिनी राष्ट्र में होता है, जो कि दक्षिण सॉरी, जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में पाया जाता है, अपने अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में है। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया में सर्वाधिक भंडारण है बॉक्साइट का, इसके बाद थर्ड पोजीशन पे जो है ब्राज़ील का है। वही उत्पादन की दृष्टि से दोस्तों अगर बात करें तो बॉक्साइट का सर्वाधिक उत्पादन ऑस्ट्रेलिया करता है, उसके बाद चीन, उसके बाद ब्राज़ील। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि अगर भंडारण पूछता है कि भंडारण सबसे अधिक किस राष्ट्र में है तो गिनी राष्ट्र में है, और उत्पादन सबसे अधिक किस राष्ट्र में है तो ऑस्ट्रेलिया राष्ट्र में है। तीस खनिजों में तीसरा जो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट है वो कॉपर यानी कि तांबा। तो तांबा का सबसे अधिक भंडारण हमारे राज्य में जो आ, हमारे राज्य में जो है सबसे अधिक राजस्थान में होता है, उसके बाद झारखंड। राजस्थान में एक जगह है खेतड़ी, राजस्थान में एक जगह है खेतड़ी, यहाँ पर सबसे अधिक भंडार सबसे अधिक भंडारण होता है। उत्पादन के दृष्टि से अगर तांबा को देखा तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है तांबा का दोस्तों। इसके बाद जो है दूसरे स्थान पर राजस्थान का नंबर आता है। फिर इसके बाद दोस्तों अगर हम वैश्विक परिदृश्य की बात करें तो वैश्विक परिदृश्य में जो भंडारण सबसे अधिक होता है तांबा का वो चिली के अंदर, चिली के अंदर होता है। फिर इसके बाद जो ऑस्ट्रेलिया, फिर इसके बाद पेरू का स्थान होता है। वहीं उत्पादन की बात करें तो चिली, चीन, फिर पेरू, यानी कि चिली में भंडारण उत्पादन दोनों होता है तांबे का। अगला है दोस्तों कोयला। कोयला की अगर बात है, कोयला से मोस्ट इंपॉर्टेंट, कोयला से कई बार प्रश्न बनते हैं, कोयला से कई बार पूछा जा चुका है। अगर हम भंडारण का अपने राज्य में भंडारण की बात करें तो सर्वाधिक भंडारण भंडारण जो है वो झारखंड में है कोयले का, इसके बाद उड़ीसा, फिर उसके बाद छत्तीसगढ़। इसको दोस्तों आपको किसी भी तरह याद करना होगा क्योंकि ये प्रश्न ऐसे ही कई राज्यों को क्रम दिया रहता है, अवरोही क्रम में आरोही क्रम में आपको दिया रहता है और फिर उसको सही ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। तो इसको आप किसी भी ट्रिक बना के या जे ओ सी करके लीजिए कि सर्वाधिक जो भंडारण होता है जे ओ सी में होता है, और उत्पादन की बात करें तो सर्वाधिक उत्पादन में छत्तीसगढ़ आ जाता है, फिर झारखंड, फिर उड़ीसा। तो यहाँ पे हो गया आपका सी जे ओ। तो ऐसे बनाकर आप याद कर सकते हैं। वहीं दोस्तों कोयले के भंडारण की दृष्टि में वैश्विक परिदृश्य की बात करें तो सर्वाधिक भंडारण जो अमेरिका अमेरिका में है, संयुक्त राज्य अमेरिका में है, और जबकि भारत का भंडारण की दृष्टि में पांचवा स्थान है। उत्पादन की दृष्टि से अगर बात करें कोयला का तो सर्वाधिक कोयले का उत्पादन करने वाला जो राष्ट्र है वो चीन है, लेकिन उत्पादन की दृष्टि में भारत का स्थान जो तीसरा। ये प्रश्न पूछा जाएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है कि भारत कोयले के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है, तो भारत का स्थान तीसरा है। ठीक है दोस्तों, अब अगर हम आगे बात करते हैं, अगला जो खनिज है वो है हीरा।
हीरा भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हीरा से भी प्रश्न पूछे गए हैं कई बार। तो दोस्तों हीरा में सर्वाधिक भंडारण जो होता है हमारे यहाँ एमपी में होता है, उसके बाद आंध्र प्रदेश में होता है। उत्पादन की बात करें तो एमपी में, केवल एमपी में ही हीरा का उत्पादन किया जाता है। एक पन्ना नाम की जगह है, पन्ना नाम की जगह है, यहीं पर जो है हीरा का सबसे अधिक उत्पादन किया जाता है। दोस्तों अगर भंडारण की बात करें वैश्विक परिदृश्य में तो ऑस्ट्रेलिया में सबसे अधिक भंडारण होता है हीरा का। उत्पादन की बात करें तो रूस में सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है हीरा का। दोस्तों अगला जो सबसे इम्पोर्टेंट खनिज है वो है सोना। सोने का भंडारण हमारे राष्ट्र में सबसे अधिक कर्नाटक में किया जाता है, फिर इसके बाद राजस्थान में है। और जबकि उत्पादन की दृष्टि से अगर देखा तो कर्नाटक में सर्वाधिक उत्पादन सोना का किया जाता है। और वहीं दोस्तों वैश्विक प्रदेश में सर्वाधिक भंडारण सोना का सोना का जो है ऑस्ट्रेलिया में है, उत्पादन सर्वाधिक जो है चीन में है। दोस्तों अगर चांदी की बात करें तो सर्वाधिक भंडारण जो है, सर्वाधिक भंडारण जो है चांदी का वो राजस्थान राज्य में है। और उत्पादन की बात करें तो राजस्थान में, यानी कि चांदी का उत्पादन जो है सर्वाधिक भंडारण उत्पादन दोनों में राजस्थान राज्य का नंबर आता है। और वहीं हम वैश्विक प्रदेश में बात करें तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, भंडारण जो है पेरू राष्ट्र में सर्वाधिक है चांदी का। इसके बाद उत्पादन की बात करें तो उत्पादन में मैक्सिको का नंबर वन स्थान आता है, मैक्सिको में सर्वाधिक चांदी का उत्पादन किया जाता है। इसके बाद मैग्नीज खनिज की बात करें दोस्तों, सर्वाधिक भंडारण जो होता है उड़ीसा में होता है और उत्पादन जो है मध्य प्रदेश में और उसके बाद महाराष्ट्र में दूसरे स्थान पर होता है। वहीं वैश्विक प्रदेश में बात करें तो सर्वाधिक भंडारण मैग्नीज का दक्षिण अफ्रीका में है और उत्पादन जो है चाइना में किया जाता है। मैग्नीज का उत्पादन सर्वाधिक चाइना में किया जाता है। अच्छा दोस्तों, अब ज़्यादा प्रश्न, ज़्यादातर प्रश्न जो है कच्चा तेल से, प्राकृतिक गैस से, इन सबसे बनते हैं। तो सर्वाधिक जो प्राकृतिक गैस की अगर हम बात करें तो सर्वाधिक भंडारण जो भंडारण है वो अपतटीय क्षेत्र। अपतटीय क्षेत्र होते हैं जो समुद्र के किनारे वाले क्षेत्र होते हैं। जैसे अगर भारत को देखा जाए तो ये पोजीशन आते हैं, तो इसके जो अपतटीय वाले क्षेत्र यानी ये एरिया जो है आपका, ये यहाँ पर सबसे अधिक जो है प्राकृतिक गैस का उत्पादन भंडारण होता है। सर्वाधिक भंडारण जो है इन्हीं एरिया में होता है। फिर इसके बाद जो है दूसरे स्थान पर असम जो हमारा राज्य है यहाँ पर कोने में, तो पूर्वोत्तर राज्य जो है आपका, अगर हम इसको सही से देखें तो साइड में असम में दूसरे दूसरे स्थान पर आता है असम जो है। तो यहाँ पे जो दोस्तों पूर्वोत्तर राज्य असम में है तो यहाँ पे दूसरा पोजीशन पे सर्वाधिक भंडारण है प्राकृतिक गैस का। और उत्पादन की बात करें तो ये गुजरात राज्य में सर्वा सॉरी भंडारण जो तीसरे पोजीशन पर गुजरात राज्य में है। अगर दोस्तों आपसे भंडारण पूछता है कि सर्वाधिक भंडारण किस राज्य में है तो असम में सर्वाधिक भंडारण हो जाएगा, क्योंकि अपतटीय तो कोई राज्य है नहीं, तो असम असम जो है सर्व प्रथम राज्य हो जाएगा और गुजरात जो है दूसरा राज्य हो जाएगा। और उत्पादन की दृष्टि से अगर बात करें दोस्तों तो अपतटीय क्षेत्र में सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है असम में। असम में सेम यही भंडारण उत्पादन का क्रम जो है सेम यही है। तो सर्वाधिक उत्पादन जो असम में किया जाता है और इसके बाद गुजरात में किया जाता है। दोस्तों, अगर भंडार वैश्विक प्रदेश की बात करें तो भंडारण सबसे अधिक ईरान में है, फिर रूस में, फिर कतर में है। और उत्पादन की बात करें तो सर्वाधिक उत्पादन प्राकृतिक गैस का अमेरिका करता है, उसके बाद रूस, उसके बाद कतर का स्थान आता है। दोस्तों, ये पेट्रोलियम पुराना डेटा है। इसमें हम बात करते हैं ये जैसे आपका कि सर्वा सर्वप्रथम तेल कुआँ कहाँ खोदा गया था, ये प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है, खासकर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में। तो सर्वप्रथम तेल कुआँ जो है माकुम अठारह सौ सड़सठ में माकुम में खोदा गया, फिर उसके बाद डिगबोई में खोदा गया अठारह सौ नवासी ईस्वी में। ये कहाँ पर स्थित है? ब्रह्मपुत्र घाटी में स्थित है, जो कि असम में है। इसके बाद दोस्तों अभ्रक की बात करते हैं तो अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जो राष्ट्र है वो चीन है, उसके बाद अमेरिका के स्थान आता है। परंतु अभ्रक शीट के उत्पादन की अगर बात करें, पूछा जाएगा तो उसमें हमारा भारत का प्रथम स्थान है दोस्तों, फर्स्ट पोजीशन है। इसके बाद हम कच्चा तेल की बात करते हैं तो कच्चा तेल में सर्वाधिक राष्ट्र के परिप्रेक्ष्य में देखें तो सर्वाधिक जो भंडारण है वो वेनेजुएला में है, सर्वाधिक भंडारण जो कि दक्षिण अमेरिकी राष्ट्र है, और इसके बाद सऊदी अरब, फिर इसके बाद कनाडा। ये क्रम है, ये एक लेटेस्ट क्रम है, ये कई बार पूछा है कच्चे तेल का सर्वाधिक भंडारण किस राष्ट्र में क्रम में लगाई है, तो वेनेजुएला, फिर सऊदी अरब, फिर कनाडा। अगर वही उत्पादन की हम बात करें दोस्तों तो उत्पादन जो है सर्वाधिक उत्पादन रूस में रूस में किया जाता है, उसके बाद सऊदी अरब में किया जाता है, उसके बाद यूएसए में। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एक प्रश्न आप कई बार पूछा जाए, कच्चे तेल का उत्पादन सर्वाधिक किस राज्य राष्ट्र में किया जाता है, तो रूस में, फिर सऊदी अरब में किया जाता है, फिर संयुक्त राज्य अमेरिका में किया जाता है। दोस्तों कुछ प्रमुख तथ्य हैं खनिजों से रिलेटेड, आइए उसके बारे में एक नज़र डाल लेते हैं। तो पहला है इसमें कि आंध्र प्रदेश के कुडप्पा जिले में स्थित मंगमपेट जो भंडार है विश्व का सबसे बड़ा अकेला बायराइट्स का भंडार है, यानी कि विश्व में सर्वाधिक बायराइट्स का भंडारण कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश के कुडप्पा जिले में मांगरपेट में है, वहाँ पर पायराइट का सर्वाधिक भंडारण है। अगर दोस्तों दूसरा देखते हैं, दूसरा पॉइंट, तो भारत में सर्वाधिक कोयले की खानें झारखंड में है। अगर कोयले की खानें पूछता है कि भारत में सर्वाधिक कोयले की खान किस राज्य में है, तो झारखंड राज्य में। लिग्नाइट की अगर बात करें दोस्तों तो लिग्नाइट का सर्वाधिक भंडारण तमिलनाडु में, और उत्पादन भी लिग्नाइट का सर्वाधिक जो होता है वो तमिलनाडु में ही किया जाता है, क्योंकि नेवेली लिग्नाइट लिमिटेड की बात करें तो ये कंपनी भी तमिलनाडु में ही स्थित है, क्योंकि भंडारण यहाँ पर है। तमिलनाडु के मन्नारगुड़ी में लिग्नाइट का सर्वाधिक भंडारण है। तो तमिलनाडु के किस क्षेत्र में लिग्नाइट का सर्वाधिक भंडारण है, तो मन्नारगुड़ी में है। ताम्र अयस्क की अगर बात करें दोस्तों, तांबा के अयस्क की, तो इसका सर्वाधिक जो भंडारण है वो झुंझुनू जिला है राजस्थान का, वहाँ की खेतड़ी नामक स्थान पर इस तांबे के अयस्क का सर्वाधिक भंडारण देखा जाता है। फिर इसके बाद बालाघाट जो कि एमपी में स्थित है, फिर इसके बाद सिंहभूमि जो कि झारखंड में स्थित है, यहाँ पर इनका भंडारण तांबे का देखा जाता है। पांचवा पॉइंट अगर है दोस्तों तो देखा जाए कि पेट्रोलियम का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पर होता है, वो बॉम्बे हाई, बॉम्बे हाई जो है जो मुंबई तट है, मुंबई तट से करीब एक सौ सड़सठ किलोमीटर दूर स्थित, एक सौ छाछठ सड़सठ किलोमीटर दूर स्थित एक जगह है, वहीं से पेट्रोलियम का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है। अरब सागर में स्थित है ये, तो बॉम्बे हाई से सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है पेट्रोलियम का। देश में अगर देखा जाए दोस्तों तो कुल बाईस तेल, तेल शोधनशालाएँ स्थित हैं, जिसमें से सत्रह जो है पब्लिक सेक्टर से रिलेटेड है, तीन जो है प्राइवेट सेक्टर से रिलेटेड है और दो जो है मिक्स्ड यानी कि पब्लिक और प्राइवेट दोनों मिलाकर मिश्रित रूप से दो सेक्टर हैं। और प्राइवेट सेक्टर, तीन प्राइवेट सेक्टर में दो जो है आपके रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड है और एक जो है एस्सार ऑयल लिमिटेड है। अगला है दोस्तों कि सार्वजनिक क्षेत्र की सबसे बड़ी तेल शोधनशाला कहाँ पर है? तो ये मंगलुरु स्थित है, कर्नाटक सार्वजनिक क्षेत्र की सर्वाधिक तेल, सर्वाधिक बड़ी तेल शोधनशाला। सीमेंट उत्पादन की बात करें दोस्तों, सीमेंट का सर्वाधिक उत्पादन चीन में होता है और सीमेंट उत्पादन में भारत का स्थान जो है दूसरा है। अगला बात करते हैं दोस्तों आज का लास्ट प्रश्न कि कोयला उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान अभी हाल ही में देखे थे। अभी ऊपर हम हम लोगों ने देखा कि कोयला उत्पादन में भारत का तीसरा स्थान है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। धन्यवाद दोस्तों।